दोस्तों, आज आपका जो है Science का टेस्ट होने वाला है। तो आज के इस टेस्ट में गाइज हम जो है ना टोटल ट्वेंटी क्वेश्चन करने वाले हैं एंड आज के इस टेस्ट में पंद्रह क्वेश्चन सही करने वाले स्टूडेंट पास होंगे। चलिए तो स्टार्ट करते हैं। क्वेश्चन नंबर वन हमारा है। सबसे पहले गाइज आप लोग जो है ना अपना स्कोर जरूर बताएं, टोटल ट्वेंटी क्वेश्चन में से कितना सही हुआ है आपका। तो क्वेश्चन नंबर वन हमारा है, निम्न में से कौन सा रसायन कृत्रिम वर्षा में प्रयोग किया जाता है? मतलब आखिर कृत्रिम वर्षा क्या होता है, एक बार ये मैं आपको समझाना चाहूँगा। एक्चुअली फ्रेंड्स होता क्या है, कुछ एरिया ऐसे होते हैं जहाँ पर जो है ना बारिश नहीं होती, तो इस सिचुएशन में जो है ना वहाँ पर कृत्रिम बारिश करवाया जाता है। मतलब कि वहाँ पर जो है ना एरोप्लेन के थ्रू जो है बादल को ऊपर से कुछ रसायन जो है केमिकल जो है ऊपर से छोड़ा जाता है, रिलीज किया जाता है, जिसकी वजह से एटमॉस्फेयर में मतलब कि बादल के आसपास कुछ भी जो कुछ भी वायु होता है उससे जो है ना हम जो केमिकल जो रिलीज किया जाता है वहाँ पर उससे अभिक्रिया करता है, ठीक है ना, रिएक्शन करता है। देन उसके बाद जो है ना बारिश वर्षा होती है। तो यही है कृत्रिम वर्षा, ठीक है ना, जो मानव द्वारा किए जाते हैं किसी केमिकल का प्रयोग करके। तो इसमें पूछा गया है कि आखिर वो कौन से केमिकल है जिसका प्रयोग जो है जो मानव कृत्रिम वर्षा में प्रयोग करते हैं उस केमिकल का। तो option A calcium carbonate, option B calcium iodide, option C calcium sorry option B calcium का iodide, option C calcium, option D इनमें से कोई नहीं। तो इसका राइट आंसर होगा कैल्शियम आयोडाइड। जिस केमिकल का यूज करके जो है ना कृत्रिम वर्षा होता है उसको हम क्या बोलते हैं, कैल्शियम आयोडाइड। प्लीज याद रखिएगा। चलिए क्वेश्चन नंबर सेकंड करते हैं। हमारे शरीर की सबसे मजबूत हड्डी कौन सी है एंड सबसे लंबी हड्डी भी उसे हम कहते हैं, ठीक है ना। तो आखिर कौन सी है? ऑप्शन ए मेरुदंड, ऑप्शन बी जांघ की हड्डी जिसे हम इंग्लिश में फीमर के नाम से जानते हैं, ऑप्शन सी टखना, ऑप्शन डी पिंडली की हड्डी। तो इसका राइट आंसर होगा जांघ की हड्डी जिसे हम फीमर कहते हैं। हमारे शरीर की सबसे मजबूत हड्डी भी है और ये सबसे लंबी हड्डी भी है, ठीक है ना। क्वेश्चन नंबर थर्ड करते हैं। निम्नलिखित में से अमाशय की अम्लता का उपचार करने के लिए उपयुक्त अम्ल कौन सा है, ठीक है ना। Caustic potash, caustic soda, option C जो है लूनर कास्टिक और ऑप्शन डी जो है मिल्क ऑफ मैग्नीशिया। तो इसका राइट आंसर होगा मिल्क ऑफ मैग्नीशिया। अक्सर आप इनो पीते हैं और भी सोडा का इस्तेमाल जो है पीने के लिए करते हैं, सो डैट जो है हमारा पेट जो है वो ठीक हो जाए। एक्चुअली इसमें जो है ना मिल्क ऑफ मैग्नीशिया मिला हुआ होता है। चलिए क्वेश्चन नंबर फोर करते हैं। एंड गाइज अगर आप इसका आंसर जानते हैं तो कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं, ठीक है ना। आई यू पी ए सी का पूरा नाम क्या है? International Union of Pure and Applied Chemistry, International Union of Pure and Applied Chemistry, option C International Union of Pure and Applied Chemical, International Union of Pure and Applied Chemistry, ठीक है ना। तो इसका राइट आंसर जो होगा ऑप्शन ए होगा, ठीक है ना। आई यू पी एस सी का पूरा नाम जो है International Union of Pure and Apply Applied Chemistry.
चलिए तो दोस्तों इसका आंसर जो है ना आप लोग कमेंट बॉक्स में बताएंगे। देखते हैं कितने स्टूडेंट को जो है इसका आंसर पता है, क्योंकि ये काफ़ी ज़्यादा ईजी क्वेश्चन है, बट आप लोग कमेंट बॉक्स में इसका आंसर जरूर बताएं। क्वेश्चन नंबर सिक्स करते हैं, वायु की गति किसके द्वारा मापी जाती है? ऑप्शन ए है हमारा एनीमोमीटर, ऑप्शन बी है हमारा वेरोमीटर, ऑप्शन सी है हमारा विंड वेन, ऑप्शन डी है हमारा हाई हाइड्रोमीटर। तो इसका राइट आंसर जो है वो है ऑप्शन ए एनिनो सॉरी एनीमोमीटर। वायु की गति जो है एनीमोमीटर के द्वारा मापी जाती है। चलिए क्वेश्चन नंबर सेवन करते हैं, शरीर में किस चीज़ की कमी के कारण एनीमिया रोग हो जाता है? एनीमिया क्या होता है आपको पता ही है, खून की कमी। तो ऑप्शन ए जल की कमी की वजह से, ऑप्शन बी विटामिन की कमी, ऑप्शन सी रक्त में हीमोग्लोबिन की कमी, ऑप्शन डी खनिज लवण की कमी। तो इसका राइट आंसर गाइज आप लोग कमेंट बॉक्स में जल्दी से बताएं। तो इसका राइट जो आंसर है मोस्टली स्टूडेंट जानते ही होंगे, ऑप्शन सी। देखिए एनीमिया है क्या, जब हमारे शरीर में रक्त की कमी हो जाती है तो उस सिचुएशन को हम क्या कहते हैं, एनीमिया कहते हैं। और रक्त में हीमोग्लोबिन की कमी की वजह से जो है एनीमिया होता है। क्वेश्चन नंबर एट करते हैं, हड्डी में कौन सा लवण सबसे अधिक पाया जाता है? ऑप्शन ए कैल्शियम कार्बोनेट, ठीक है ना, option B sodium chloride, option sorry option B sodium chloride, option option B sodium chloride, option C जो है magnesium chloride, option D calcium phosphate. तो इसका जो राइट आंसर होगा वो होगा ऑप्शन बी, ठीक है ना, कैल्शियम फॉस्फेट। हड्डी में सबसे अधिक मात्रा में जो लवण पाया जाता है वो है कैल्शियम फॉस्फेट। तो क्वेश्चन नंबर नाइन करते हैं, पावर ट्रांसफार्मर की कार्य प्रणाली का सिद्धांत किस नियम पर आधारित है? ऑप्शन ए फैराडे का नियम, ऑप्शन बी हुक का नियम, ऑप्शन सी न्यूटन का नियम, ऑप्शन डी आइंस्टीन का सिद्धांत। तो अगर आपको पता है तो प्लीज़ कमेंट बॉक्स में आंसर कीजिए, ठीक है ना, मैं चेक करूंगा एंड रिप्लाई भी करूंगा। तो इसका सही आंसर क्या होगा? इसका सही आंसर है ऑप्शन ए फैराडे का नियम पर आधारित है। क्वेश्चन नंबर टेन करते हैं जल्दी से, प्रकाश को सूर्य से पृथ्वी तक पहुंचने में कितने मिनट लगते हैं? ठीक है ना, ऑप्शन ए आठ मिनट सोलह point six second, option B नौ मिनट सोलह point six second, option C दस मिनट सोलह point six second, option D बारह मिनट सोलह पॉइंट सिक्स सेकेंड, ठीक है ना। तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन ए आठ मिनट सोलह पॉइंट सिक्स सेकेंड कुछ समथिंग, ठीक है ना, प्रकाश को सूर्य से पृथ्वी तक पहुंचने में। देखिए क्वेश्चन नंबर इलेवन काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, क्वेश्चन को कई तरीके से पूछा जा सकता है। अब देखिए यहाँ पर जो है केल्विन में पूछ लिया गया है, कहीं फॉरेनहाइट होता है, सेंटीग्रेड होता है, तो यहाँ पर केल्विन में पूछ लिया गया है। तो देखिए इसका राइट आंसर क्या होगा, प्लीज़ अगर आपको पता है तो कमेंट बॉक्स में बताइए जल्दी से। हमारे शरीर का सामान्य तापमान क्या होता है? Option A 210 kelvin, option B दो चार सौ दस केल्विन, ऑप्शन सी तीन सौ चालीस केल्विन, सॉरी ये ऑप्शन हमारा लास्ट वाला डी है, ऑप्शन डी 310 केल्विन। तो देखिए केल्विन में अगर हमारे शरीर के तापमान की बात की जाती है, सामान्य तापमान की, तो 310 केल्विन होता है, ठीक है ना, याद रखिएगा।
इसका आंसर मैं नहीं बताऊंगा क्योंकि मैंने जो है दूरदृष्टि दोष, माइ देखिए मायोपिया, हाइपोमेट्रोपिया, जरा दृष्टि दोष, मेसोपिया, ऐसे कुछ बहुत सारे जो टॉपिक है इससे रिलेटेड ये मैंने ऑलरेडी करवा दिया है। तो इसका आंसर प्लीज़ आप लोग कमेंट बॉक्स में बताएं। बहुत ही ज़्यादा ईजी है, बिल्कुल भी ज़्यादा डिफिकल्ट नहीं है ये। चलिए क्वेश्चन नंबर थर्टीन करते हैं। मनुष्य के शरीर की जैव रासायनिक प्रयोगशाला है, यहाँ पर पूछा गया है कौन सा है। ऑप्शन ए अमाशय है, ऑप्शन बी यकृत है, ऑप्शन सी आंत है, ठीक है, यहाँ पे आंत कर लीजिएगा। ऑप्शन डी जो है लास्ट वाला ब्रेक, जिसे हम एड्रेनालिन ग्रंथि के नाम से जानते हैं। इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन बी, ठीक है ना, यकृत, जिसे हम लीवर भी बोलते हैं इंग्लिश में। मनुष्य के शरीर की जैव रासायनिक प्रयोगशाला के नाम से जाना जाता है। चलिए क्वेश्चन नंबर फोर्टीन करते हैं। चींटी के डंक में, सॉरी फिर से देखते हैं, चींटी के डंक में कौन सा अम्ल पाया जाता है, ठीक है ना। ऑप्शन ए सिट्रिक अम्ल, ऑप्शन बी एसिटिक अम्ल, ऑप्शन सी मेथनॉइक अम्ल, जिसे हम इंग्लिश में फॉर्मिक एसिड भी बोलते हैं, ठीक है ना। तो इनका दोनों नाम आप लोग याद कर लीजिएगा क्योंकि ऑप्शन में जो है ना, चाहे तो मेथनाइक अम्ल हिंदी में दे देंगे या फिर इंग्लिश में फॉर्मिक अम्ल, ठीक है ना, फॉर्मिक एसिड यहाँ पर जो है दे देंगे ऑप्शन सी में। तो इस सिचुएशन में आप जो है कंफ्यूज होंगे कि यार हमने तो फॉर्मिक एसिड याद किया था, इंग्लिश वाले बच्चे या फिर हिंदी वाले बच्चे इस तरीके से जो है कंफ्यूज होंगे, तो इसलिए दोनों ही याद कर लीजिएगा ऑप्शन, ठीक है ना। ऑप्शन डी जो है यहाँ पर लैक्टिक अम्ल, तो इसका जो राइट आंसर होगा वो होगा ऑप्शन सी, मेथनॉइक अम्ल जो होता है वो चींटी या जुआ के काटने से जो है निकलता है उसमें, ठीक है ना। और इसमें जो है चींटी या फिर जो है यहाँ पर मधुमक्खी भी दे सकता है ऑप्शन में, तो फिर याद रखिएगा मेथनॉइक अम्ल ही ये जुआ और चींटी और हमारा हो गया मधुमक्खी, ये सभी जो है मेथनॉइक अम्ल छोड़ते हैं, ठीक है ना। इसके काटने पर जो है मेथनॉइक अम्ल निकलता है, ये याद रखिएगा। चलिए क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन करते हैं। मानव शरीर में या मानव शरीर का सबसे कठोर पदार्थ कौन सा है? Option A keratin, option B enamel, option C dentine, option D इनमें से कोई नहीं। तो इसका राइट जो आंसर होगा वो होगा ऑप्शन बी इनेमल। मानव शरीर में सबसे कठोर पदार्थ जो है ये इनेमल होता है, जो दांत में होता है, ठीक है ना। ये जो पदार्थ है जो दांत में होता है, जिसे हम दंत वलक भी कहते हैं। यहाँ पर जो है ना याद रखिएगा, हिंदी में भी ऑप्शन दे देंगे तो इस सिचुएशन में आपको कंफ्यूज नहीं होना है। दंत वलक कहेंगे इनेमल को हिंदी में। क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन है, तत्कालिक ऊर्जा का स्रोत किसे माना जाता है? Option A lactose, option B glucose, option C maltose, option D galactose. तो इसका राइट आंसर होगा ग्लूकोज। अब गाइज मैंने आपको एक पढ़ाया था हर मानव हार्मोन में जिसमें जो है ग्लूकोज निकलता है, आखिर वो कौन सा था इसके बारे में मैं आपको डिटेल में बताता हूँ। एंड आपने एक चीज़ नोटिस किया होगा, जब डॉक्टर जो है ग्लूकोज चढ़ाते हैं हमारे बॉडी में तो नस में वो जो है ना इंजेक्शन इंजेक्शन लगाते हैं, उस सुई को जो है नस में लगाते हैं। क्यों लगाते हैं? आखिर मैंने आपको बताया था कि एक अंतःस्रावी ग्रंथि होता है, इंडोक्राइन और, और एक्सोक्राइन होता है। तो अंतःस्रावी जो ग्रंथि होता है, जो हार अंतःस्रावी ग्रंथि जो होता है वो हार्मोन छोड़ता है, और और बाह्यस्रावी जो ग्रंथि होता है वो क्या छोड़ता है? एंजाइम छोड़ता है। तो अंतःस्रावी जो ग्रंथि जो होता है वो एंजाइम छोड़ता है, वो किसमें, सॉरी, जो अंतःस्रावी ग्रंथि होता है जो हमारा हार्मोन छोड़ता है वो किसमें छोड़ता है? वो हमारे रुधिर के जो नस होते हैं, जो हमारे जो खून के नस होते हैं उसमें छोड़ता है। और बाह्यस्रावी जो है वो डक्ट नली में छोड़ता है, जिसका अलग होता है, जैसे लार ग्रंथि हो गया, तो ये हमारा बाह्यस्रावी ग्रंथि। तो ग्लूकोज भी, ग्लूकोज जो है ना ये, इसके बारे में थोड़ा सा मैं आपको डिटेल में बताता हूँ। देखिए जल्दी से जो है कुछ सेकंड में इसको हम समझ लेते हैं, ठीक है ना। फिर से मैं समझा रहा हूँ, प्लीज़ इसको ध्यान से आप लोग समझिएगा। एक्चुअली जो हमारा अग्नाशय जो ग्रंथि है ये हम मानव शरीर की ग्रंथि है, ठीक है ना। और आपको बताया था तीन तरह की ग्रंथि होती है, अंतःस्रावी, बाह्यस्रावी और हमारा एक मिश्रित ग्रंथि होती है, ठीक है ना, मिक्स्ड ग्लैंड जिसे हम बोलते हैं। तो इसमें जो है ना यकृत के बाद दूसरी सबसे बड़ी ग्रंथि होती है अग्नाशय ग्रंथि, जिसे हम मिश्रित बोलते हैं, ठीक है ना। इस ग्रंथि में लेग्रेस, लेग्रे, लेग्राहेंस द्वीप समूह पाया जाता है, मतलब कि किसी ग्रंथि में कुछ समूह का नाम है। इसमें अल्फा व बीटा, मतलब कि पहली प्रकार और दूसरी प्रकार की कोशिकाएं पाई जाती है, ठीक है ना। अल्फा को हम पहली प्रकार की कोशिकाएं मान सकते हैं, यहाँ पर ये इससे मतलब डिनोट किया गया। इनमें जो है ना एक कोशिकाएं ग्लूकागोन हार्मोन का स्रावन करती है जो रक्त में ग्लूकोज के स्तर को बढ़ाता है, ठीक है ना, रक्त में ग्लूकोज के स्तर को बढ़ाता है। और बी प्रकार की जो कोशिकाएं हैं, बीटा प्रकार की, इंसुलिन हार्मोन का जो है स्रावन स्राव करती है जो रक्त में ग्लूकोज को कम करता है। अब देखिए जब हमारे बॉडी में जो है इंसुलिन की मात्रा कम हो जाती है और ग्लूकोज का स्तर बढ़ जाता है तो उसे हम मधुमेह कहते हैं। और इस सिचुएशन में होता क्या है कि हमें इंसुलिन की इंजेक्शन की जरूरत पड़ती है मधुमेह की स्थिति में, होता है ना। तो यही वो वजह है। अभी और समझिए जब आपको पूरा डिटेल में समझ में आएगा ग्लूकोज को, क्योंकि देखिए बी प्रकार की कोशिकाएं इंसुलिन हार्मोन स्राव करती है जो रक्त में ग्लूकोज को कम करता है, या एक प्रकार की प्रोटीन है जो इक्यावन अमीनो अम्ल से मिलकर बनी है। इसका जो है ना टीका वेस्ट व वेरिंग ने तैयार किया है। इंसुलिन की कमी से देखिए यहीं पर बताया गया, इंसुलिन की कमी से मधुमेह डायबिटीज मेलिटस नामक रोग हो जाता है। वह अधिकता से हाइपोग्लो हाइपोग्लाइसीमिया, प्लीज इसको याद कर लीजिएगा। मधुमेह वाला अगर क्वेश्चन नहीं पूछा जाता है, इंसुलिन की कमी से मधुमेह होता है, क्योंकि जब हमारी बॉडी में जो है ना रक्त रक्त में शर्करा की मात्रा मतलब ग्लूकोज की मात्रा बढ़ जाती है तो उसको कंट्रोल कौन करता है? इंसुलिन करता है। और ग्लूकोज की मात्रा जब बढ़ जाती है तो इंसुलिन की मात्रा जो है ना वो कम हो जाता है, और इंसुलिन ही जो है ना ग्लूकोज की मात्रा को मतलब कि नियंत्रित करता है। तो इस सिचुएशन में ग्लूकोज हमारे बॉडी में जब ग्लूकोज की मात्रा बढ़ जाती है और इंसुलिन की मात्रा कम हो जाती है तो इस इस सिचुएशन में जो है ना हमें अलग से इंजेक्शन की ज़रूरत, मतलब कि इंजेक्शन लेने की ज़रूरत पड़ती है, तभी हमारा जो है बॉडी संतुलन हो पाता है। तो देखिए इसकी अधिकता से जो है इंसुलिन की अधिकता से हाइपोग्लाइसीमिया रोग होता है। तो अब आप समझ गए होंगे। हमारी यहाँ पर देखेंगे जो देखिए पहली प्रकार की जो कोशिकाएं हैं वो ग्लूकागोन ग्लूकागोन हार्मोन का स्रावन करती है जो रक्त में ग्लूकोज के स्तर को बढ़ाता है, ठीक है ना। तो ये ग्लूकोज को स्तर को बढ़ाता है। अब देखिए जो हमारे मतलब कि जो बॉडी में जो ग्लूकोज जो डॉक्टर जो है ना इंजेक्शन के थ्रू हमारे बॉडी में डालते हैं ग्लूकोज, तो वो जो है अंतःस्रावी ग्रंथि के थ्रू ही डालते हैं। क्यों? क्योंकि नस में जो है ना हमारा हार्मोन नस जो हार्मोन हमारी बॉडी छोड़ती है अंतःस्रावी ग्रंथि, ठीक है ना, वो हमारे नस में छोड़ती है, तो इसलिए ग्लूकोज जो है हमारे नस में डाला जाता है, सो that जो है ये हमारी बॉडी में पहुँच सके।
अगर क्वेश्चन में इस तरीके से भी पूछा जा सकता है कि ग्लूकागोन जो कोशिकाएं हैं वो क्या छोड़ती हैं, ग्लूकोज छोड़ती हैं या फिर हमारा या फिर इंसुलिन छोड़ती है। तो ए प्रकार की जो कोशिकाएं होती है अल्फा प्रकार की, वो ग्लू, ग्लूकोज छोड़ती है, ठीक है ना। तो इसका राइट आंसर जो होगा हमारा ग्लूकोज होगा। क्वेश्चन नंबर सेवनटीन करते हैं, थर्म किसका यूनिट है? ऑप्शन ए उष्मा का, ऑप्शन बी ऊर्जा का, ऑप्शन सी द्रव का, ऑप्शन डी गति का। तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन ए उष्मा का, ठीक है ना, थर्म। काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है एंड कई एग्जाम में पूछा गया है, इसलिए मैंने जो है इसमें शामिल किया इस क्वेश्चन को। ये भी क्वेश्चन काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, टेस्ला यूनिट किस क्षेत्र से संबंधित है, ठीक है ना। यहाँ पर ऑप्शन ए चुंबकीय क्षेत्र से, ऑप्शन बी द्रव्यमान से, ऑप्शन सी गति से, ऑप्शन डी ऊष्मा से। तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन ए टेस्ला यूनिट चुंबकीय क्षेत्र से संबंधित है। क्वेश्चन नंबर 19 करते हैं, तो यहाँ पर पूछा गया है पीलिया से दुष्प्रभावित होता है हमारा ऑप्शन ए अग्नाशय से, ऑप्शन बी आमाशय से, ऑप्शन सी यकृत या ऑप्शन डी छोटी छोटी आंत। तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन सी यकृत, लीवर। और लीवर आपको पता है सबसे बड़ी बाह्य अंत सॉरी बाह्य स्रावी ग्रंथि है, ठीक है ना, बहिर्स्रावी ग्रंथि है। यकृत हमारे शरीर की, मानव शरीर की सबसे बड़ी जो है ना बहिर्स्रावी ग्रंथि है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी के बहुत सारे आंसर जानते होंगे स्टूडेंट, बट जिनको पता है वो जरूर बताएं। ऑप्शन ए है Indian Council of Medical Research, option B है Indian Council of Meditation Research, option C है Indian Council of Medical Researchers, option D है इंडियन मेडिकल रिसर्च। तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन ए, ठीक है ना, Indian Council of Medical Research, ICMR का जो है पूरा नाम है, फुल फॉर्म है, ठीक है ना। So thank you friends, channel को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा ऐसे ही इंपॉर्टेंट वीडियो के लिए, क्योंकि चैनल को जब आप सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन ऑन करेंगे तो इसका नोटिफिकेशन जो है ना मिल जाएगा आपको। So thank you, next video मिलते हैं।